साउथ अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज में कप्तान kl rahul है ओपनिंग करने को तैयार, तो अब shreyas iyer और SuryakumarYadav में से कौन होगा टीम इंडिया का number 4? What's going on everyone, welcome back to my YouTube channel. और साल 2022 की पहली वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि 31 दिसंबर की रात को टीम इंडिया की साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाली वनडे सीरीज के लिए स्क्वाड का ऐलान हुआ, जिसमें kl rahul को टीम इंडिया का कप्तान बनाया गया है। यानी कि अनफॉर्चुनेटली रोहित शर्मा फिटनेस की इश्यूज की वजह से, हैमस्ट्रिंग की इंजरी की वजह से साउथ अफ्रीका में वनडे सीरीज भी नहीं खेल पाएंगे। तो एक बड़ा झटका रोहित शर्मा के कैप्टनसी करियर को उनकी पहली ही सीरीज में लग गया है। लेकिन उससे बड़ी खबर जो मेरे लिए है वो है कि जसप्रीत बुमराह को, बूम बूम बुमराह को टीम इंडिया का वाइस कैप्टन बनाया गया है। He thoroughly deserved it, he totally deserved it. लेकिन उसके साथ जो एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि shreyas iyer के फ्यूचर पे क्या होगा, सूर्य कुमार का फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि जो बड़ी खबर निकल करके आई है इस सिलेक्शन से वो ये है कि ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, इन दो युवा खिलाड़ियों को टीम में डाला गया है और उनके साथ kl rahul चूंकि अब टीम के कप्तान है और ऐसा माना जा रहा है कि अब वो टेस्ट क्रिकेट और T20 cricket के बाद वनडे क्रिकेट में भी ओपनिंग करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हो कि kl rahul पिछले 2 सालों से टीम इंडिया के प्रेफरेबल नंबर 5 रहे हैं। जब हम ऑस्ट्रेलिया गए हुए थे लास्ट ईयर तो kl rahul हमारे विकेट कीपर भी थे और shreyas iyer नंबर 4 खेल रहे थे। लेकिन क्योंकि अब वहां पर ऋषभ पंत को टीम में डाल दिया गया है और ऋषभ पंत हमारे T20 में भी नंबर 5 पर बैटिंग कर रहे हैं और वनडे में भी नंबर 5 पर बैटिंग कर रहे हैं, यानी कि kl rahul number 4 से उठ करके अगर ओपनिंग पे जाते हैं तो नंबर 4 के लिए आपका स्लॉट खाली होता है और उसके लिए आपके पास दो बड़े दावेदार हैं, shreyas iyer और Suryakumar Yadav. First of all Shreyas Iyer के लिए यहां पर थोड़ा झटका जरूर है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि shreyas iyer टीम इंडिया के वनडे में अगले वाइस कप्तान हो सकते हैं, लेकिन फिर एकाएक kl rahul की आंधी आई और सब कुछ उड़ा करके ले गई और अब kl rahul कप्तान भी बन चुके हैं। और जब वापस आएंगे रोहित शर्मा तो kl rahul ही आपके वाइस कैप्टन होंगे वनडे क्रिकेट में भी, इस बात पर भी मोहर लग गई है। और shreyas iyer इस समय अपने प्लेस के लिए लड़ रहे हैं SuryakumarYadav से। सबसे पहले मैं आपका ओपिनियन जानना चाहता हूं कि क्या आपको लगता है कि shreyas iyer के साथ यहां पे नाइंसाफी हुई है, क्योंकि जैसे हमने देखा न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने शतक लगाया, अगली पारी में अर्धशतक लगाया और साउथ अफ्रीका में उनको ड्रॉप कर दिया गया for out of form experience batsman Ajinkya Rahane. तो वहां पर भी श्रेयस के फैंस का मानना है कि shreyas iyer के साथ नाइंसाफी हो रही है और अब SuryakumarYadav के साथ उनको कंपीट करना पड़ेगा नंबर 4 के स्लॉट के लिए। न्यूजीलैंड के खिलाफ जो वर्ल्ड कप के बाद हमारी T20 series हुई थी उसमें हमने देखा था कि SuryakumarYadav बैटिंग कर रहे थे नंबर 3 पे और shreyas iyer बैटिंग कर रहे थे नंबर 4 पे। तो अब जब एक ही स्लॉट खाली होगा क्योंकि विराट कोहली टीम में वापस आ चुके हैं, तो इन दोनों में से किसकी जगह बनेगी नंबर 4 पे?
दोस्तों, आप लोग में से कई लोग मेरे वीडियो पर आकर के मुझसे इस बात की शिकायत कर चुके हैं कि kl rahul को आप मिडिल ऑर्डर से उठाकर अगर ओपनिंग में डाल दोगे तो फिर वहां पर रोहित शर्मा, शिखर धवन का क्या होगा। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि रोहित शर्मा जब भी टीम में वापस आएंगे, शिखर धवन को टीम में जगह बनाना काफी मुश्किल होगा। इसी सीरीज में उनकी जगह पर तलवार लटक रही थी और जब अगली वनडे सीरीज हम खेलने जाएंगे तो वहां पर भी उनकी जगह पर तलवार लटक रही होगी, बैरिंग कि वो इन 3 वनडे मैचों की सीरीज में खड़का के बैटिंग कर दें, 120 125 के स्ट्राइक रेट से वहां पर रन तड़का दें और उसके बाद उनको कोई हाथ नहीं लगा पाएगा। लेकिन अगर kl rahul इस सीरीज में ओपनिंग करने का फैसला लेते हैं, जो कि टीम इंडिया के अंदर से खबर आ रही है, जो कि कोच राहुल द्रविड़ भी सोच रहे हैं कि kl rahul को वहां पर सलामी बल्लेबाजी करनी चाहिए इन ऑल फॉर्मेट्स, और अब वो खुद भी कप्तान है तो उनके पास वो पावर भी है। और अगर kl rahul middle order से उठ के नंबर 4 पर नहीं आएंगे तो ना ही shreyas iyer टीम में खेल पाएंगे, ना ही SuryakumarYadav टीम में खेल पाएंगे। अब यह फैसला मैं आप पे छोड़ता हूं कि क्या आप SuryakumarYadav और shreyas iyer दोनों को बाहर बिठाने के फेवर में हो या फिर आप शिखर धवन की बलि चढ़ा करके वहां पे टीम इंडिया में यंगस्टर्स को डालना चाहते हो। देखिए दोस्तों, अगर आपको नंबर 4 पर SuryakumarYadav और श्रेयस में से कोई एक को चुनना है, क्योंकि नंबर 5 पर आपके हो गए ऋषभ पंत, नंबर 6 पर आपके हो गए वेंकटेश अय्यर। अब SuryakumarYadav का पलड़ा अभी तक shreyas iyer पर भारी था इन लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट, लेकिन shreyas iyer ने जिस तरीके की सेंचुरी लगा दी न्यूजीलैंड के खिलाफ इन टेस्ट क्रिकेट, उससे उन्होंने अपनी फॉर्म को लेकर के अपना पलड़ा भारी कर दिया है। और इस वक्त जनता की एक्सपेक्टेशंस भी उनके साथ है, इमोशंस भी उनके साथ हैं, क्योंकि उनको सेंचुरी लगाने के बाद, हाफ सेंचुरी लगाने के बाद टीम से ड्रॉप कर दिया गया। अगर हम पिछले पास्ट रिकॉर्ड की तरफ जाएं तो SuryakumarYadav एक बहुत ही प्रेफर्ड चॉइस निकल करके सामने आए हैं। SuryakumarYadav और shreyas iyer दोनों ही मुंबई को बिलोंग करते हैं और SuryakumarYadav तो मुंबई इंडियंस के लिए खेलते भी हैं, तो रोहित शर्मा के काफी क्लोज दोनों हैं, लेकिन SuryakumarYadav के साथ वो ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। और राहुल द्रविड़ की सोच पर भी ये बहुत ज्यादा डिपेंड करेगा कि आगे जाते हुए, ना सिर्फ इस सीरीज में बल्कि आगे जाते हुए आप क्या करते हो। और जो की फैक्टर प्ले करेगा मेरे हिसाब से SuryakumarYadav और shreyas iyer के बीच इस स्लॉट की जंग में, वो ये होगा कि क्या विराट कोहली T20 cricket आगे चल के खेलते हैं या नहीं। अगर नहीं खेलते तो आप 3-4 पे दोनों को सेट कर सकते हो, लेकिन अगर वो T20 cricket खेलते हैं तो फिर नंबर 4 पर वहां पर भी आपके लिए यहां पर दोनों के बीच मामला खड़ा हो जाएगा। फिलहाल इन my opinion यहां पर shreyas iyer को मैं खेलता हुआ देख रहा हूं एट नंबर 4, क्योंकि SuryakumarYadav को आप नंबर 3 पर खिला रहे थे T20 format, यानी कि आप उनको विराट कोहली के रिप्लेसमेंट के तौर पर देख रहे थे। अब अगर ये सीरीज वर्ल्ड T20 के बाद हो रही होती तो चूंकि आप SuryakumarYadav को as a preferred batsman world T20 में लेकर के गए थे तो वहां पर वो पहले टीम में जगह बना सकते थे। लेकिन क्योंकि shreyas iyer हमारे पास पहले भी वनडे क्रिकेट में परमानेंट थे, चोट लगने से पहले shreyas iyer की टीम इंडिया में जगह पक्की मानी जाती थी, टीम इंडिया के वो वाइस कप्तान बनने की भी रेस में थे और नंबर 4 पर प्रेफर्ड चॉइस थे टीम इंडिया की, इस वजह से वनडे क्रिकेट में उन्हीं को तरजीह मिलेगी और मेरे हिसाब से उन्हीं को तरजीह मिलना चाहिए। लेकिन यहां पर दोनों के बीच में बहुत तगड़ा कॉम्पिटिशन है।
और वनडे सीरीज आते आते ये इस बात पर भी डिपेंड करेगा कि SuryakumarYadav क्या पीछे करके आए हैं और shreyas iyer को अगर इन बाकी के 2 टेस्ट मैचेस में मौका मिलता है किसी की जगह, में भी चेतेश्वर पुजारा की जगह या मे बी अजिंक्य रहाणे की जगह, अगर वो एक टेस्ट मैच में और फेल होते हैं, या फिर टीम इंडिया एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाती है बाकी बचे 2 टेस्ट मैचेस में, अगर ऐसा होता है और shreyas iyer वहां पर किस तरह का प्रदर्शन करते हैं, किस तरह की वो फॉर्म में है, किस तरह के फ्रेम ऑफ माइंड में है, उस पर भी काफी डिपेंड होता है। लेकिन as of now in my opinion अगर टीम इंडिया की स्क्वाड बनेगी तो आपके ओपनर होंगे यहां पे kl rahul और शिखर धवन, नंबर 3 पर आपके होंगे विराट कोहली, नंबर 4 पर आपके shreyas iyer, नंबर 5 पर ऋषभ पंत और नंबर 6 पर वेंकटेश अय्यर। अब अगर kl rahul middle order में ही खेलने का फैसला करते हैं, because आप वहां पर रोहित शर्मा के लिए जगह छोड़ना चाहते हो और ऋतुराज गायकवाड़ को आप मौका देते हो ओपन करने का, और फिर जब रोहित शर्मा आएंगे तो शिखर धवन और रोहित शर्मा ओपन करेंगे, अगर इस तरीके का डिसीजन लिया जाता है तो I am sorry to say ना ही SuryakumarYadav के प्लेइंग 11 में जगह बनेगी, ना ही shreyas iyer की प्लेइंग 11 में जगह बनेगी। अब ये कितना वाजिब है और इन तीनों ऑप्शंस में से आपका क्या ऑप्शन है, make sure to write it in the comment section down below. तो दोस्तों इस पूरी एनालिसिस पे आपका क्या मानना है और इन तीनों ऑप्शंस में से आपका कौन सा फेवरेट ऑप्शन है? क्या आप kl rahul को मिडिल ऑर्डर में ही खेलते देखना चाहते हो एट नंबर 4? क्या shreyas iyer आपके नंबर 4 है या फिर SuryakumarYadav के साथ आप नंबर 4 पे जाना चाहते हो? जो भी ऑप्शन आप पिक करो, ये याद करके पिक करना, ये समझ करके पिक करना कि 2023 के वर्ल्ड कप की प्रिपरेशन अभी से शुरू हो रही है और जिस तरह से हमारी टीम सेलेक्ट होगी with the new captain, with the new coach, उसी दिशा में हम आगे जाएंगे। अब आपके जो भी ओपिनियन है फटाफट से कॉमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करिए, मेरा काम पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसी तरीके के एनालिटिकल वीडियोस के लिए बने रहिए Sports In-Counter के साथ।